नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं knock proxy एप्लीकेशन क्या है, इस एप्लीकेशन का यूज कैसे करते हैं, एप्लीकेशन कैसे काम करता है, सब कुछ आज के इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो आप भी यहाँ पर देख सकते हैं इस एप्लीकेशन का लोगो आप सभी को कुछ इस तरह का देखने को मिल जाएगा। तो आप भी इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना। इस एप्लीकेशन का आप सभी को इंटरफेस कुछ इस तरह का देखने को मिल जाएगा। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं इस एप्लीकेशन का 4.1 का रेटिंग है, यानी काफ़ी बढ़िया रेटिंग है। इस एप्लीकेशन को अभी तक 10,000 से भी ज़्यादा लोगों ने इंस्टॉल कर रखा है, यानी कि डाउनलोड कर रखा है। अबाउट this application पर आप यहाँ पर देख सकते हैं knock proxy provide user ये बेटर नेटवर्क ऑप्टिमाइजेशन। आप सभी को यहाँ पर एक बेटर नेटवर्क देखने को मिल जाएगा। तो आप भी इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिएगा। उसके बाद ओपन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप ओपन पर क्लिक करेंगे आप सभी के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आप सभी को यहाँ पर इसके टर्म और सर्विस को यहाँ पर एक्सेप्ट करना होगा, तो आप यहाँ एक्सेप्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप एक्सेप्ट पर क्लिक करेंगे knock proxy एप्लीकेशन का होम पेज कुछ इस तरह का ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले इस एप्लीकेशन का सेटिंग देखते हैं। तो आप यहाँ सेटिंग वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आप सभी को my account का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, रेट अस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, FAQ का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आपको फीडबैक का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसके प्राइवेसी पॉलिसी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, अबाउट अस यानी इस एप्लीकेशन के अबाउट को यहाँ पर चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं इस एप्लीकेशन की मदद से आप vpn कैसे कनेक्ट करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सर्वर देखने को मिल जाएगा। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं आप किसी भी सर्वर से यहाँ इजीली कनेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर US New York के सर्वर से कनेक्ट करना चाहता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आप सभी को यहाँ पर बटन वाला आइकन दिखाई दे रहा होगा, आप यहाँ स्लाइड करके उस पर यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो जैसा कि दोस्तों मैं यहाँ पर US New York को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बटन वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर कनेक्शन रिक्वेस्ट आ जाएगा, ओके पर क्लिक करेंगे। ओके पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कनेक्टिंग होना स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि आपके फ़ोन में यहाँ पर vpn connect होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके फ़ोन में यहाँ पर इस तरह vpn connect हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कनेक्टेड लिखकर आ रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक ऐड आ चुका है, इसको कट कर देंगे। कट करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से आपके फ़ोन में यहाँ पर vpn connect हो जाएगा। आप यहाँ किसी भी सर्वर से कनेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आप सभी को कुछ इस तरह का आइकन दिखाई दे रहा होगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं गेम लिंक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर ऑप्टिमाइज का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बेटर कनेक्टिंग वीडियो के लिए आप यहाँ ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। यहाँ पर आप कैलेंडर देख सकते हैं दोस्तों। और अब हम बात करते हैं इस एप्लीकेशन से आपको vpn कैसे डिस्कनेक्ट करना होगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आप सभी को यहाँ पर टाइमिंग चल रहा दिखाई दे रहा होगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर एक छोटा सा ऐड आएगा। इस ऐड को जैसे ही कट करेंगे आपके फ़ोन से यहाँ पर vpn disconnect हो जाएगा। तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे फ़ोन से यहाँ पर vpn disconnect हो चुका है। तो इस तरह आप किसी भी सर्वर से यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं और डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं। तो यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।